हेलो दोस्तो मैं हूँ दाउद स्वागत है आपका मेरे यूटूब चाइनल मेडिसीन आउलेज में आज जानकारी लेंगे ट्राइमॉक सीवी सस्पेंशन के बारे में दोस्तो अगर आप इस चाइनल पे नए हो तो मेरे इस चाइनल को सब्सक्राइब करे अपने दोस्तों के साथ सेयर करे और घंटी के वेल आइकन को दवाना ना भूले जिससे नई वीडियो का नोटिफिकेशन मिले आपको सबसे पहले चलिए बिना देरी किये वीडियो करते हैं स्टार्ट दोस्तो इस वीडियो में जानकारी लेंगे ट्राइ मॉक सीवी सस्पेंशन के कमपोजिशन क्या है इसके यूज क्या है इसके प्राइस क्या है इसके डोज और साइड एफेक्ट के बारे में पूरी जानकारी लेंगे दोस्तो बिना एसकीप किये लास्ट तक वीडियो देखे जिसे सही जानकारी आपको मिल सके दोस्तो ट्राइमोग सीवी सस्पेंशन में प्रा कमपनी मेनफेक्चिंग करती है या 30 ml में आता है जिसका प्राइस 60 रुपिया असी पैसा है दोस्तो या मेडिसीन आसानी से किसी भी मेडिकल स्टोर या केमिस्ट शॉप पर मिल जाएगी दोस्तो अब जानकारी लेंगे इसके कमपोजिशन के बारे में दोस्तो इसे कमपोजिशन की बात करें तो इसमें एमोक्सिसलीन 200 mg और केलवॉनिक एसीड 28.5 mg के साल्ट मिले होते हैं दोस्तो या मेडिशीन आप्रील 2021 में इन्फेक्चिंग किया गया है जिसका एकसपारी डेट शेप्टेमबर 2022 तक है दोस्तो इस मीडिशीन को लेने से पहले एकसपारी डेट जरूर चेक कर ले हैं दोस्तो अब जानकारी लेंगे इसके यूज के बारे में दोस्तों Tarimox CV suspension में दो दवाओ का मिशन होता है इसमें Amoxicillin और Calvonic Acid के content मिले होते हैं यह medicine एक antibiotic medicine है इसका यूज़ वेक्टिरिया से होने वाल infection के इलाज में किया जाता है जैसे कि bacterial infection का होना, कान में infection का होना इन condition में आप इस medicine का यूज़ कर सकते हैं जो की बहुत ही अच्छा काम करता है अगर आपको गले में इंफेक्शन है तो इन कंडिशन में भी आप इस मेडिसीन का यूज कर सकते हैं इसका इस्तेमाल टाफाइड बुखार होने पर भी इस मेडिसीन का यूज कर सकते हैं जो की बहुत ही अच्छा काम करता है इसका इस्तेमाल दांत रोग और पेट में अलसर के इलाज में भी किया जाता है दोस्तो एक ध्यान देने वाली बात या है कि आप देख सकते हैं या मेडिशीन सेट्डिूल एज ड्रग्स के कटेगरी में आता है इसका इस्तेमाल डाक्टर से सला लेकर ही यूज करें जानेंगे इसके साइड इफेक्ट के बारे में दोस्तो अगर आपको इस मेडिशीन से एलर्जी या ओबर डोज होने पर कुछ साइड इफेक्ट हो सकते हैं जैसे की चक्कराना उल्टी दस्त शरीर पलाला चकत्ते होना हो सकता है ऐसी कंडिशन में इस मेडिशीन का यूज ना करें और तुरंथी डाक्टर से संपर्क करें दोस्तो ये थी कंप्लीट जानकारी टरायमॉक सीवी के बारे में दोस्तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो मेरे इस चानल को सब्सक्राइब करें लाइक करना ना भूले दोस्तों फिर मिलते हैं अगले नेक्स वीडियो में